दोस्तों, मैं एक ऐसा आसन का वर्णन करने जा रहा हूं आपके सामने और करके दिखाऊंगा भी सही तरीका से कैसे किया जाता है, जो कि आपके कमर दर्द, पीठ दर्द, सर्वाइकल का पेन और स्लिप डिस्क, ये चारों में काम आता है। इस आसन का नाम है भुजंगासन। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको करके दिखाता हूं उसको कैसे किया जाता है। सबसे पहले आप पेट के बल पर आराम से लेट जाए। सबसे पहले पेट के बल पर आराम से लेट जाए, शांत हो जाए, बिल्कुल एकदम चित्त चित्त को शांत रखिए। अब दोनों हथेलियों को अपने कंधों के पास रखें, दोनों हथेलियों को अपने कंधों के पास रखना है। दोनों पैर पीछे में मिले हुए होने चाहिए, दोनों पंजे आपस में मिले होने चाहिए और धीरे से श्वास भरते हुए ऊपर तरफ उठेंगे। अब मैं कहाँ तक उठा हूँ ध्यान दीजिए। नाभि जस्ट जमीन छोड़ा है, यानी नाभि जमीन से मात्र एक से दो सेंटीमीटर ऊंचाई पर, और सर को हम सीलिंग की तरफ देखेंगे। ज्यादा करने से चेंज हो जाएगा पॉइंट। बस इसी जगह पर हमें शुरुआती में दस सेकंड तक रुके, फिर श्वास अंदर में भरे हुए रखें, फिर श्वास छोड़ते हुए नीचे की तरफ आ जाए, फिर श्वास लेते हुए ऐसे आ जाए और इस तरह से यहीं तक रुके, फिर श्वास छोड़ते हुए नीचे की तरफ आ जाए। इसको पांच से सात चक्र करना है। बहुत लोग गलत ऐसे करते हैं तो ऐसे करते हैं, ऐसे करके इस तरह से कर रहे हैं। अब यहाँ पर आपको कमर पर प्रेशर पड़ेगा, न कि आपको पीठ पर। ये जो है ना, ये गलत तरीका है। इसको करने का सही तरीका भुजंगासन, यदि सभी बीमारियों से मुक्ति चाहते हैं, तीनों चारों नियम बताया मैं, तो यही तरीका है। यहाँ पर हाथ रखें, जस्ट अपने कंधों के पास में, दोनों पैर मिले होने चाहिए और इस तरह से ऐसे उठे, श्वास भरते हुए यहाँ पर रुक जाए। हमारी कोहनियों के बीच में एंगल बना हुआ है, कोहनियां बिल्कुल सीधी नहीं है। तो इस तरह से इस आसन को पांच से सात चक्र प्रतिदिन करें पूर्ण लाभ के लिए, और निश्चित मानिए आपको स्लिप डिस्क भी अपने पोजीशन पर आ जाएगा और साथ साथ में आपके कमर और पीठ के दर्द भी दूर होंगे, सर्वाइकल का भी दर्द दूर होता है। तो इतने सारे पेन आपको दूर, क्योंकि आपको स्पाइनल कॉर्ड बिल्कुल मुक्त हो जाता है बंधों से, अपने क्लींजिंग हो जाता है एक तरह से, स्पाइनल कॉर्ड का लचीला बन जाता है। तो ये सारे लाभ ऑटोमेटिक उससे मिलने लगते हैं। साथ साथ में इससे अन्य बहुत सारे फायदे हैं। स्टमक का फायदा होता है, आपके पेल्विक रीजन के सभी ऑर्गन्स को फायदे मिलते हैं, एड्रिनल ग्लैंड्स इससे एक्टिवेट होते हैं और आपके पैंक्रियाज भी एक्टिवेट होते हैं। तो बहुत सारे अन्य फायदे भी इससे हैं। भूख बढ़ती है, आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होता है, अपच की समस्या दूर होती है। ये सारे लाभ तो है ही, लेकिन जो मैंने चार लाभ शुरू में बताया वो बहुत महत्वपूर्ण है। बताए हुए तरीके से यदि आप करते हैं तो बहुत अच्छा है, बहुत लाभ। ये वीडियो कैसा लगा आप इसके लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।